हेलो दोस्तों, जय हिंद। एक बार एक्सेल के सीरीज़ में फिर से आपका स्वागत है। आज एक मैं बहुत महत्वपूर्ण फंक्शन लेकर के आपके सामने हाजिर हूँ, max and maxa. Max and max A लिखते हैं लेकिन उसको पढ़ते हैं मैक्सा। अब मैक्स क्या करता है और मैक्सा क्या करता है, आइए क्लियर करने की कोशिश करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं आपको। जैसे मैंने कोई नंबर का सीरीज़ ले लिया, नंबर था टू थ्री फोर फाइव सिक्स, कोई भी नंबर था। अब ये नंबर कुछ भी मैं थोड़ा बड़ा ले लूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए, आप डाउट में ना रहें, ऐसे करके। अब मैंने नंबर में यहाँ मैक्स निकाला कि सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। यहाँ पे मैंने मैक्स निकाला, एम ए एक्स। मैं हेडिंग डाल दे रहा हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। और यहाँ पे मैं कर रहा हूँ M A X A maxa. पहले मैक्स देख लेते हैं, is equal to max bracket में यहाँ से यहाँ तक और ब्रैकेट बंद। ये सबसे बड़ा नंबर है, यानी कि ये वाला, ये नंबर आप देख रहे हैं सबसे बड़ा नंबर है ये नंबर। अब हम मैक्सा बताने की आपको कोशिश करते हैं, मैक्सा क्या करता है। अब इसी में अगर आपका, चलिए मैं इसको थोड़ा सा एक बार हटा दूं, इसी में मान लिया आपका एक लॉजिकल वैल्यू होता, थोड़ा सा छोटा वैल्यू ले लूँगा तो आपको और क्लियर हो जाएगा। जैसे मान लिया मैंने दो ले लिया, तीन ले लिया, चार पाँच छः ले लिया, इस तरीके से। अब इसमें मैंने मैक्स निकाला और एम ए एक्स ए निकाला। अब देखिए दोनों केस में क्या होता है। मैंने छोटा नंबर लिया ताकि आपको क्लियर हो जाए कि कौन सा सही है। बड़े नंबर में कंपेयर करना थोड़ा आसान नहीं होता है। यहाँ से यहाँ तक ले लिया हमने, एफ फोर से लेके जे फोर तक। ये देखिए ये एफ है ये और ये फोर है, ये सेल एफ फोर हो गया और ये जे है और ये लाइन फोर नंबर है तो जे फोर हो गया। इंटर किया हमने, सिक्स आ गया। अब मैक्सा में देखते हैं, इक्वल मैक्स ए और वही चीज़ यहाँ से यहाँ तक, इस तरीके से, इसमें भी सिक्स आ गया। डिफरेंस क्या है दोनों में? अगर मैं इसमें बीच में कहीं भी मान लिया इसको मैं थोड़ी देर के लिए इधर कर दूं सिक्स और इधर कर दूं फाइव, तो अभी ये आपका टोटल यहाँ से यहाँ तक काउंट हो रहा है सारा। अब यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ कोई नंबर की जगह पे टेक्स्ट, तो ये क्या करेगा कि ये जो आपका मैक्स होगा ये इसको इग्नोर कर देगा, इंडिया को नहीं लेगा ये, मतलब टेक्स्ट को नहीं लेगा। लेकिन ये क्या करेगा, ये इसको भी इंक्लूड करेगा, इसको भी लेगा। अब मैं इसको आपको अलग तरीके से टेक्स्ट का समझाने का प्रयास करता हूँ। सपोज़ कीजिए कि दो वैल्यू लिखा है T R U E true और एक वैल्यू आपका आ गया है फॉल्स, दो वैल्यू है। अब अगर इन दो वैल्यू में आपको बड़ा छोटा देखना है कि ये दोनों वैल्यू में कौन सा बड़ा है, तो ये मैक्स अगर आप लगाते हैं, मान लिया ये चीज़ है आपका और आप मैक्स लगाते हैं इसमें, तो क्या करेगा ये, देखिए यहाँ पे मैं मैक्स में कर रहा हूँ इज इक्वल टू मैक्स। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये टेक्स्ट नहीं है, ये लॉजिकल वैल्यू है। आपका जो ट्रू और फॉल्स है ये लॉजिकल वैल्यू है। लॉजिकल वैल्यू ट्रू और फॉल्स होता है। आगे हम लॉजिकल वैल्यू में जब आएंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर कर देंगे कि लॉजिकल वैल्यू होता क्या है। अब इसमें देखिए यहाँ से यहाँ तक इसको देखना है, यानी कि आई वाले कॉलम से सिक्स वाले रो से स्टार्ट होगा और जे वाला कॉलम और सिक्स वाला रो आपका ये रहेगा। इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि ये ऐसे और ये ऐसे, ये आई सिक्स हो गया, ऐसे जे और ये जे सिक्स हो गया, यहाँ तक जाएगा ये भी इस तरीके से यहाँ तक ये जे सिक्स, तो आई सिक्स और जे सिक्स है। अब इस केस में देखिए कि होता क्या है, ब्रैकेट बंद, इंटर, ये मैक्स आ गया। अब मैक्स में ज़ीरो आ गया। ज़ीरो क्यों आ गया? क्योंकि ये किसी नंबर को काउंट नहीं करता, ये किसी नंबर को काउंट नहीं, सॉरी टेक्स्ट को काउंट नहीं करता। इसको टेक्स्ट और लॉजिकल वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, केवल नंबर से मतलब है। लेकिन अगर इसको मैक्सा में देते हैं equal to M A X A max और ब्रैकेट, स्मॉल कैपिटल से कोई मतलब नहीं, मैं लिख दे रहा हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये ऑल, ए फॉर ऑल सबको लेता है। अब इसको कहाँ से लेंगे, यहाँ से यहाँ तक लेंगे, ब्रैकेट बंद। देखिए वन आ गया इसमें। वन क्यों आ गया? वन इसलिए आ गया क्योंकि true value is equal to one होता है, फॉल्स is equal to zero होता है और टेक्स्ट is equal to zero होता है। ये इसको इस तरीके से कंसिडर करता है। तो अब इस ट्रू और फॉल्स में मैक्स ने क्या किया, मैक्स ने आपको कुछ नहीं दिया, ज़ीरो कर दिया, क्योंकि इस ये मैक्स निकाल ही नहीं सकता। ये केवल Max फंक्शन जो होता है नंबर को काउंट करता है, नंबर को लेता है, और मैक्सा फंक्शन जो होता है नंबर और टेक्स्ट दोनों को लेता है। तो इसने वन क्यों दे दिया? वन इसलिए दे दिया क्योंकि ट्रू का वैल्यू वन होता है और फॉल्स का वैल्यू ज़ीरो होता है। दोनों ही आपके अलग अलग वैल्यूज़ हैं, इसलिए जब इसमें बड़ा देखेगा तो ट्रू वाले वैल्यू को देगा, फॉल्स वाले वैल्यू को वो नहीं देखेगा क्योंकि ज़ीरो है, फॉल्स छोटा होता है वैसे भी होता है, टेक्स्ट भी ज़ीरो होता है। तो my dear friends, max function केवल नंबर के लिए होता है और MaxA function number और टेक्स्ट दोनों के लिए होता है। लॉजिकल वैल्यू भी ये देखता है। लॉजिकल वैल्यू में अगर ट्रू है तो वन लेगा, फॉल्स है तो उसकी वैल्यू ज़ीरो कंसीडर करेगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, मैक्स और मैक्सा, ऐसे आगे मैं और भी फंक्शंस आपको दूंगा, अच्छे से प्रयास करूंगा देने के लिए, जिससे आपको चीज़ें समझ में आ सकें और आप अपने लाइफ में उसको इम्प्लीमेंट कर सकें। ये बिगनर लेवल से लेकर के मैं एडवांस लेवल भी आपको बताऊंगा। थैंक यू, जय हिंद।